हाय एवरीवन, मैं हूं आपकी श्रद्धा दीदी और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से ISRO के अंदर अगर हमें एज अ Scientist जाना है तो उसके क्या-क्या स्टेप्स रहेंगे, क्या रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है वहां पर काम करने के लिए। ISRO की फुल फॉर्म होती है Indian space and research organisation और यहाँ पर इंडिया के टॉप Scientist, सबसे ब्रिलियंट माइंड्स काम करते हैं। इवन हमारे एक्स प्रेसिडेंट एपीजे अब्दुल कलाम यहाँ पर एज अ Scientist काम कर चुके हैं बहुत सालों तक। और जो यहाँ पर काम करने वाले लोग हैं ना, उनकी प्रेस्टीज ही कुछ अलग होती है। यानी यहाँ पर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते, कंट्रीब्यूशन के लिए, साइंस के लिए, देश के लिए काम करते हैं। ISRO का मेजर काम है स्पेस में रिसर्च करना और डेवलपमेंट करना, फिर चाहे वो स्पेस में जाने वाली हमारी सैटेलाइट्स हो, हमारी मिसाइल्स हो, रॉकेट्स हो, या फिर हमारे एक्सप्लोरेशन मिशंस हो। और हम कैसे as a BSc student, as a BTech student, as a BE student ISRO के अंदर जाकर काम कर सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम चार पोस्ट को डिटेल में डिस्कस कर रहे होंगे। ये पोस्ट है हमारी space scientist की, engineer की, technical assistant की और Scientific assistant की। इनमें सबसे पहले बात करने वाले हैं हम space scientist और इंजीनियर्स की। ISRO में एज अ space scientist और engineer बनने के लिए हमारे वन, टू, थ्री, तीन स्टेप्स होते हैं। इनमें से सबसे पहला स्टेप है IIST। IIST की फुल फॉर्म होती है Indian Institute of Space Science and Technology. ये ट्वेल्थ करने के बाद यहाँ पर जाकर अगर आप अपनी बैचलर्स करते हैं तो उसके बाद ISRO डायरेक्टली इस इंस्टीट्यूट के अंदर आता है हायर करने के लिए Scientist को। अब यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए हमें एक एग्जाम देना पड़ता है जिसका नाम है जेईई मेन एंड एडवांस्ड। अब JEE main and advanced usually बच्चे जो हैं आईआईटीज में जाने के लिए देते हैं इंजीनियरिंग करने के लिए, पर इस एग्जाम के अंदर अगर आपकी अच्छी रैंक आती है तो फिर आप IIST के अंदर भी जा सकते हैं अगर आपको Scientist बनना है तो। यहाँ पर IIST के अंदर टोटल सीट्स जो अवेलेबल हैं वो 140 हैं। अब ये दो तरह की डिग्री कराता है, एक होती है आपकी चार साल की बैचलर्स यानी BTech और एक होती है इंटीग्रेटेड BTech जो मतलब आपकी पांच साल की ड्यूअल डिग्री होती है। जो चार साल की BTech की डिग्री है उसके अंदर आपकी 120 सीट्स हैं और पांच साल की ड्यूअल डिग्री के अंदर 20 सीट्स हैं। एंड रिसेंटली कुछ कुछ सीट्स और ऐड हुई हैं इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के वाले बच्चों के लिए। उसके बाद भी जब ISRO आता है हायर करने के लिए तो एक और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, वो ये होता है कि एटलीस्ट आपकी 7.5 सीजीपीए तो जरूर आई हो ग्रेजुएशन के टाइम पर, और अगर फोर्थ ईयर में आ गए हैं हायर करने तो यानी आपके फाइनल ईयर तक सिक्स सेमेस्टर्स तक आपकी सेवन जीपीए एटलीस्ट हो, तभी आप रिक्रूटमेंट के अंदर बैठ पाएंगे IIST से। दूसरा जो तरीका होता है ISRO के अंदर जाने का वो है through icrb। icrb stands for ISRO centralised recruitment board. ये एक ऐसा बोर्ड है, ये एक ऐसे अथॉरिटी है जो ISRO के लिए सारी हायरिंग को देखती है। अब ये एक एग्जाम कंडक्ट कराते हैं जिस एग्जाम को देने के बाद एक पर्सनल इंटरव्यू होता है और उसके बाद आपका एक स्टैंडर्ड मेडिकल एग्जामिनेशन होता है, जिसके बाद आप ISRO में as a scientist, as a space scientist या एज अ engineer रिक्रूट हो सकते हैं।
इसको देने के लिए हमारी एलिजिबिलिटी ये हो कि या तो हमने BE किया हो, बैचलर्स ऑफ इंजीनियरिंग, या हमने BTech किया हो या BSc इन इंजीनियरिंग किया हो, या फिर एक डिप्लोमा कोर्स किया हो जिसके बाद हमने BE या BTech किया है लेटरल एंट्री के साथ। अब ये लेटरल एंट्री क्या होती है कि कभी-कभी हम डिप्लोमा कोर्स कर लेते हैं या फिर हम BSc का कोर्स कर लेते हैं और उसके बाद हमें किसी सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के अंदर डायरेक्टली दूसरे कोर्स में एडमिशन मिल जाता है। ये कुछ कुछ इंस्टीट्यूट्स होते हैं जो करवाते हैं और डेफिनेटली अगर आपका ये वाला केस है तो आपको चेकआउट करने चाहिए ऑप्शंस। अब सिर्फ इतना नहीं, इसके बाद आपकी ग्रेजुएशन में या तो 6.86 सीजीपीए आई हो या अगर आपका कॉलेज आपको परसेंटेज का पर्चा देता है तो आपकी 65% जरूर आई हो ग्रेजुएशन में। पर सिर्फ इतना नहीं है, मतलब इन डिग्रीज में से अगर हमने कुछ कर लिया है तो जरूरी नहीं है कि हम एलिजिबल हैं। इसके बाद हमारी कुछ स्ट्रीम्स भी देखी जाती हैं। कुछ स्ट्रीम्स यानी या तो हमने कंप्यूटर इंजीनियरिंग में अपनी डिग्री करी हो या मैकेनिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड कुछ पढ़ा हो या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से। अब इन स्ट्रीम्स के अंदर भी कुछ कुछ हमारी ब्रांचेज हैं। कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए 3 हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में 11 हमारी ब्रांचेज हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में हमारी 14 ब्रांचेज हैं। ये ब्रांचेस किस तरीके से हैं, जैसे कुछ कॉलेजेस में क्या होता है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कराई जाती है, कुछ कॉलेजेस में इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग कराई जाती है। ये ब्रांचेस क्यों बनाई गई हैं, क्योंकि कुछ कॉलेजेस के अंदर कंप्यूटर साइंस को सीओई कह देते हैं, कुछ कॉलेजेस के अंदर सीएसई कह देते हैं, कुछ कॉलेजेस के अंदर सीई कह देते हैं, कुछ कॉलेजेस में आईटी हो जाता है यानी Information टेक्नोलॉजी। तो इस तरीके से जो icrb है वो आपके सिर्फ बेसिक सब्जेक्ट देखेगा और इन ब्रांचेस के हिसाब से आप देख सकते हैं कि आप एलिजिबल हैं या नहीं हैं। इसमें जो एज लिमिट रखी जाती है एग्जाम की वो 35 इयर्स है। कुछ कुछ लोगों को एक्सेप्शंस दिया गया है, वो आप स्पेशल केसेस अपने जाकर देख सकते हैं। तीसरा तरीका जिससे ISRO रिक्रूट करता है वो है हमारे कैंपस रिक्रूटमेंट्स, और ये होते हैं हमारे आईआईटीज और एनआईटीज के अंदर। आईआईटीज हमारे टॉप इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं इंडिया के अंदर और उनके बाद आते हैं हमारे एनआईटीज। आईआईटीज में जेई एडवांस के थ्रू एडमिशन होता है, एनआईटीज में जेई मेंस के थ्रू एडमिशन होता है। तो अगर आप इन कॉलेजेस के अंदर अपनी जो BTech है या कोई और डिग्री कंप्लीट कर रहे हैं तो ऑन कैंपस ISRO आता है और आपको रिक्रूट करने के लिए वो एग्जाम कंडक्ट कराते हैं, उसके बाद कुछ इंटरव्यूज करवाते हैं। अब इसके बाद बात करें अगर टेक्निकल और Scientific Assistant की, तो उसमें आपका BSc करे होना जरूरी है। अगर आपने BSc किया है और तब आप ISRO के अंदर जाना चाहते हैं तो आपके ऑप्शंस है कि अगर आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री या मैथ में BSc किया हो या फिर कंप्यूटर साइंस में किया हो या किसी सब्जेक्ट में ऑनर्स किया हो या फिर आपने अप्लाइड फिजिक्स या अप्लाइड साइंस में किया है, BSc इन इंजीनियरिंग किया है या BSc इन लाइफ साइंस या साइकोलॉजी किया है, तो फिर आप एलिजिबल हैं इन दोनों पोस्ट के लिए। यहाँ पर हमारी एक वेबसाइट होती है W W W dot isro dot government dot in slash careers, जिसमें जाकर हम इन सारे करियर्स के बारे में जो जो नई नई पोस्ट निकलती रहती हैं वो सारा एक्सप्लोर कर सकते हैं। वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे भी मिल रहा होगा। अब अगर पैकेजेस की बात करें कि एज अ साइंटिस्ट अगर आप वहां पर ज्वाइन करते हैं या फिर किसी और पोस्ट में ज्वाइन करते हैं तो आपके किस तरीके के पैकेजेस रहते हैं, तो उसमें ये प्रॉपर एक लिस्ट अवेलेबल है जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा।
अगर हम शुरुआत से बेसिक लेवल से बात करें तो 15,600 हमारी शुरू वाली लिमिट होती है जो 39,100 तक जाती है। उसके बाद आपके पैकेजेस जो हैं वैसे वैसे बढ़ते रहते हैं जैसे जैसे आपके प्रमोशन होते हैं अपर लेवल्स में। तो साइंटिस्ट में अगर आपके लेवल साइंटिस्ट बी से आप साइंटिस्ट सी में जा रहे हैं, डी में जा रहे हैं, तो आपके प्रमोशंस भी होंगे और आपके पैकेजेस भी बढ़ रहे होंगे। बट डेफिनेटली ISRO के अंदर जाना एक पैकेज वाली चीज़ नहीं है, ये वो वाली चीज़ है जिसमें आपका मन कर रहा है कि आप इंडिया की स्पेस और रिसर्च और डेवलपमेंट के अंदर कुछ कंट्रीब्यूट कर पाएँ, जो आपने पढ़ा है उसके थ्रू आप हमारी रिसर्च जो है उसको बेटर बनाने में काम कर रहे हो। और बट डेफिनेटली पैकेज एक हाई मोटिवेशन नहीं है। मोटिवेशन ISRO के अंदर काम करने की, ISRO के अंदर साइंटिस्ट बनने की होती है कि आप टॉप लेवल की रिसर्च कर पाएँ, आप लीडिंग जो टेक्नोलॉजीज हैं उनके साथ काम कर पाएँ इंडिया के अंदर, और साथ के साथ अपने काम के थ्रू आप देश की स्पेस रिसर्च के अंदर, डेवलपमेंट के अंदर सारा का सारे चीज़ों के साथ आप कंट्रीब्यूशन दे पाएँ। तो आई होप कि आज की वीडियो के अंदर हमें कुछ चीज़ें सीखने को मिली होंगी ISRO के रिक्रूटमेंट प्रोसेस से रिलेटेड। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.